जै श्री राधा माधव सद्गुरु देव भगवान की जै हो परम पूज्य श्री भाईजी की पुस्तक से आज भाईजी कह रहे हैं सर्वत भगवद दर्शन तथा महापुर्शुक के परती तीर्व आकर्शन दोनों ही बातों के लिए जिस छण तीर्व उतकंठा तीर्व चाह उत्पन होगी उसी छण आपकी दशा बड़ी विलक्षन हो जाएगी जीवन में केवल एक ही उद्देश रह जाएगा कैसे ये दो बातें पूरी हो कैसे किस उपाय से जल्दी से जल्दी यह हो जाए उस समय जो भी उपाय आपको बताया जाएगा कोई मामूली व्यक्ति विनोध में भी आपको बता देगा तो आप वही करने के लिए पागल की तयार हो जाईएगा वेह करना नहीं पड़ता स्वभाविक मन की ऐसी दशा हो जाती है पर अभी क्या दशा है विचारे चेश्टा करने के लिए मन बहुत कम तयार है भगवत दर्शन के लिए सर्वशेष्ट उपाए सबसे सरल उपाए जिसमें मन की बहुत कम जरुवत है ऐसा भगवान श्री कृष्ण ने उद्धव को श्रीमत भागवत समाप्ती के समय बताया है पर उसे कौन करने के लिए तयार है भगवान ने कहा है हसने वालों की परवाद छोड़ दो लज्जा एवम दे अभिमान आधी भी छोड़ दो तथा कुत्ते, चंडाल, गो, गधे तक को भूमी पर पड़कर साश्टांग दंडवत करो जब तक सभी भूतों में मेरी अभिवक्ती ना दिखे तब तक शरीर, मन एवम वानी की व्रत्ती से ही ऐसी उपासना करो भगवत प्राप्ती के लिए जितने उपाए हैं उनमें सबसे सुन्दर उपाए मेरी राय में यही है कि सभी भूतों में मन वानी एवम शरीर की व्रत्ती से मेरी भावना की जाए ये भगवान श्री कृष्ण के मुक्के वाक्य हैं भगवान श्री कृष्ण से बढ़कर उपदेशक कोई नहीं है ना हुआ है ना होगा पर कोन उपायुक्त उपाए को करने के लिए तैयार है आपका शरीर इसे कर ही नहीं सकेगा तरा-तरा की युक्तियों का योगताओं का महापुर्षों की राय का बहाना बताकर आप इसे टाल देंगे इसी प्रकार महापुर्षों में श्रद्धा के लिए जिस समय सर्वस्व त्याग का प्रशन खड़ा हो जाए उस समय इतने उचे त्याग की बात छोड़ दीजे तुझ से तुझ त्याग भी सहज में नहीं ह होगा आपको जीवन निर्वा के लिए कमी नहीं है पर मन में रुप्यों का महत्व रहने के कारण होता यह है कि जरासा कहीं भी उसमें नुकसान पहुचने की बात ध्यान में आ जाए तो सबसे पहले उसकी रक्षा का प्रश्न उठ खड़ा होता है ठीक ऐसे ही जिस दिन भगवत दर्शन संत प्रेम का महत्व मन में घर कर जाएगा उस दिन अपने आप सभी उपाए आप करने लग जाएंगे जैश्री राधा माधो